आज के विषय पर आने से पहले मैं आप लोगों को अपना परिचय दे देना चाहता हूँ। मेरा नाम विनोद कुमार झा है। हम अपर सचिव, एडिशनल सेक्रेटरी, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में कार्यरत थे और इसी पद से सेवानिवृत्त होने के बाद आज की तिथि में मैं भूदान जांच आयोग राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा गठित है, जिसका मैं एक सदस्य हूँ। आज का विषय है Bihar land reforms act 1950 and the Bihar land reforms rules 1951। इस एक्ट और इसकी नियमावली पर आने से पहले मैं थोड़ी सी चर्चा इस बैकग्राउंड का करना चाहूंगा कि 1950 के पहले जमीन की क्या व्यवस्था थी पूरे देश में। आपकी जानकारी के लिए, पूरे देश में तीन ढंग के भूमि के प्रबंधन की व्यवस्था थी। पहली व्यवस्था जो बिहार, बंगाल, उड़ीसा में, में था, वह था जमींदारी सिस्टम। दूसरा एक होता था रैयतवारी सिस्टम और एक तीसरा था महालवारी सिस्टम। तो जमींदारी व्यवस्था जिसके अंतर्गत हम अपना राज्य बिहार, बंगाल, उड़ीसा था, तो वहां पर में यह व्यवस्था थी कि जमींदार रैयतों से लगान की वसूली करते थे और उस लगान की जितनी राशि वसूल करते थे उससे एक सर्टेन परसेंटेज उनके पास रह जाता था और शेष राशि उनके द्वारा उस समय के जो शासक, ब्रिटिश शासक थे, उनको हस्तांतरित कर दिया जाता था। इसके साथ ही जमींदारों को कुछ शक्तियां भी प्रदत्त थी। उदाहरण के लिए जैसे कि सैरात के, के, के रूप में जितना भी तालाब था, जितना जलकर था, जितना मेला था, उससे जो राशि प्राप्त होती थी वह जमींदार को जाता था। गैर मजरुआ मालिक जमीन की बंदोबस्ती करने की शक्ति जमींदारों को हुआ करती थी। इसके साथ साथ बहुत सारी शक्तियां उनको दी गई थी। दूसरी व्यवस्था, जैसा मैंने कहा कि यह बिहार, बंगाल और उड़ीसा की यह व्यवस्था थी जमींदारी। अब इसके अलावा उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, इन सब जगहों में रैयतवारी व्यवस्था हुआ करती थी। फिर कुछ साउथ इंडिया की के स्टेट्स में महालवारी व्यवस्था हुआ करता था। तो जहां पर में रैयतवारी व्यवस्था था वहां सीधा सीधा रैयत अपना लगान का भुगतान जमींदार, मतलब उस समय के जो जो मालिक हुआ करते थे, जमींदार होते थे, उनको भुगतान करते थे। और महालवारी व्यवस्था में यह था कि गांव, टोटल गांव महाल एक वह लगान की वसूली करते थे और एक साथ जमा किया जाता था राज्य के खजाना में। अब हम आ जाते हैं, आपको एक दो तीन चीज की और मैं चर्चा, दो तीन इवेंट्स की चर्चा करना चाहूंगा कि लैंड रिफॉर्म्स की जब भी चर्चा होती है और उसके बैकग्राउंड में जब भी जाते हैं तो आपको एक लॉर्ड कॉर्नवालिस हुआ करते थे और उसके पहले एक 1808 ईस्वी में लंदन रेगुलेशन बना, जिसके बाद से ईस्ट इंडिया कंपनी का आप नाम सुने होंगे, जिसका हेडक्वार्टर हुआ करता था कलकत्ता में, और ईस्ट इंडिया कंपनी लगान की वसूली करती थी और बहुत सारे काम मतलब उनको करना पड़ता था। मुगल शासन के शासक के द्वारा उनको दीवानी राइट्स भी दे दिया गया था। तो उसके तहत मतलब क्या कहते हैं, लगान की वसूली ब्रिटिशर्स कर, ईस्ट इंडिया करती थी और और बाद में लॉर्ड कॉर्नवालिस जब उसके गवर्नर जनरल बने तो उन्नीस सौ सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने एक जमीन और लगान दोनों की एक परमानेंट व्यवस्था कर दी। उसके पहले मतलब क्या कहते हैं, किसी जमीन को एक साल कोई जोतता था, दूसरे साल कोई जोतता था, तीसरे साल कोई अन्य के जोत में चला जाता था, तो इससे लगान उनको प्रॉपर ढंग से प्राप्त नहीं होता था। इसीलिए लॉर्ड कॉर्नवालिस जो the then governor general सत्रह सौ तिरानवे में उन्होंने एक व्यवस्था कर दिया कि नहीं, जिसको हम लग, मतलब क्या कहते हैं जमीन दे रहे हैं उसको परमानेंटली देंगे जब तक कि वह लगान का भुगतान नहीं, भुगतान को रोकता नहीं है या अन्य कोई ऐसी व्यवस्था नहीं आती जिसके तहत उससे जमीन ले ली जाए, तो किसी मतलब जो जमीन जिस रैयत के दखल कब्जे में है जिसको हम दे रहे हैं उससे लगान प्रतिवर्ष लेंगे, उसका उससे जमीन हम वापस नहीं लेंगे। और लगान का दर भी फिक्स कर दिया गया कि किस प्रकार की लगान, किस प्रकार की जमीन के, के बदले में हम कितना लगान लेंगे और लगान का क्या दर होगा। अब उसके बाद से 19 सीधा सीधा हम चले आते हैं, चार्टर्ड एक्ट, एक्ट बना 1833 ईस्वी में, और उसके तहत जो यहाँ की जमीन की जो व्यवस्था थी टोटल को सीधा सीधा क्राउन, ब्रिटिश क्राउन था, उसके डायरेक्ट नियंत्रण में ला दिया गया। और अठारह सौ उनसठ ईस्वी में वह, वह भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट था, उसमें आके मतलब क्या कहते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी था उसको समाप्त कर दिया गया और सीधा सीधा हम लोग सीधे आ गए क्राउन के अंदर में, ब्रिटिशर्स के अंदर में, ब्रिटिश क्राउन के अंदर में ला दिया गया। अब इसके बाद हम सीधा सीधा आ जाते हैं लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 पर में। लैंड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 में यह जो मतलब बड़ा इंपॉर्टेंट एक्ट है, इसलिए कि देश के स्वतंत्र होने के बाद अपने राज्य में Bihar the privilege persons homestead tenancy act उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में बना, और उसके बाद से दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट यह एक्ट, यह एक्ट समझिए कि मतलब ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया, 1950 में बना। उसमें यह व्यवस्था की गई कि जमींदारी सिस्टम को समाप्त कर दिया गया और इसके, इसकी नियमावली 1951 में बनी। कोई भी एक्ट जब बनता है तो उसको मतलब क्या कहते हैं उसको एग्जीक्यूट करने के लिए नियमावली भी बनाई जाती है कि क्या करना है, किस फॉर्म में नोटिस निर्गत करना है। एक्ट में फॉर्म्स नहीं होते हैं, नियमावली में फॉर्म्स होते हैं, तो नियमावली भी बनाया गया इसलिए कि इसका एग्जीक्यूशन कैसे होगा, एग्जीक्यूशन का पार्ट नियमावली में रहता है और प्रोविजंस सो एक्ट में रहते हैं। तो 1950 50 में एक्ट बना और 1951 में नियमावली बनी। तो एक्ट और इस नियमावली और इस एक्ट का क्या मेन, तीन मेन उद्देश्य है। पहला उद्देश्य यह था कि जमींदारी जो व्यवस्था थी उसको समाप्त करके और सीधा सीधा बिहार सरकार जमींदार बन गई। The government of Bihar stepped into the shoes of the then Britishers और जमींदार्स। उसके बाद दूसरा इसका यह उद्देश्य था कि एक लैंड रिफॉर्म्स कमीशन बनाया जाएगा इसके मतलब इस एक्ट के तहत, और उसके द्वारा जो भी जो भी सजेशंस, उसका जो भी सजेशंस होगा उसके लाइट में गवर्नमेंट एक्ट करेगी भूमि के सुधार के संबंध में।
और तीसरा इंपॉर्टेंट इसका यह था उद्देश्य कि इस एक्ट के बाद हम बहुत मतलब क्या कहते हैं डिफरेंट प्रकार के रैयतों के लिए, डिफरेंट प्रकार के मतलब लोगों के टीनेंट की सुविधा के लिए, लगान की वसूली के लिए हम अलग अलग एक्ट का एक्ट बनावेंगे। और उसी के तहत आप मतलब आप देखेंगे कि ढेर सारा उन्नीस सौ चौवन में भूदान एक्ट बना, उन्नीस सौ मतलब क्या कहते हैं कंसोलिडेशन एक्ट बना, सीलिंग एक्ट बना, सर्वे एक्ट बना, म्यूटेशन एक्ट बना, ढेर सारे एक्ट 1950 के बाद बनाए गए हैं। और उसके तहत अलग अलग सेगमेंट के लोगों को मतलब अब सुविधा दी गई है, दाखिल खारिज कैसे करेंगे इसके लिए अलग एक्ट है, कंसोलिडेशन का काम कैसे करेंगे उसके लिए अलग एक्ट है, सर्वे का काम, सर्वे सेटलमेंट का काम कैसे करेंगे उसके लिए अलग एक्ट है। तो यह जो Bihar Land Reforms Act आया उसके जो तीन ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें one of the three objectives यह था, उसी के तहत ये सभी एक्ट बनाए गए हैं। अब इसके बाद से हम आपको यह बतलाना चाहेंगे कि इस मतलब क्या कहते हैं, इस एक्ट के सेक्शंस पर में हम चलते हैं, जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस है उसकी चर्चा करेंगे। कोई भी एक्ट होता है उसके पहले सेक्शन में यह लिखा रहता है कि इसकी एप्लीकेबिलिटी किस ज्योग्राफिकल एरिया में होगा। तो चूंकि यह बिहार टीनेंसी एक्ट है, sorry Bihar land reforms act है, इसीलिए इसको दिया कि बिहार का जो ज्योग्राफिकल एरिया है, उस समय में झारखंड भी बिहार का पार्ट हुआ करता था, तो बिहार का जो भी मतलब ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें यह ऑपरेटिव होगा। और इसका नाम क्या होगा, तो the Bihar land reforms act 1950 इसका नाम होगा। यह सेक्शन वन में लिखा हुआ। फिर सेक्शन दो में परिभाषाएं हैं कि टीनेंट कौन है, मतलब क्या कहते हैं टेन्योर होल्डर कौन है, प्रोपराइटर कौन है, अंडर टेन्योर टीनेंट होल्डर कौन है, इन सबको परिभाषित किया गया, कलेक्टर कौन है। तो इन सभी शब्दों का इसमें मतलब जो भी है इसका रेफरेंस एक्ट में आया हुआ है, उन सभी शब्दों का इसको यहाँ इसमें व्याख्या किया गया है कि कौन कलेक्टर है, कौन टीनेंट है, कौन टेन्योर होल्डर है, कौन प्रोपराइटर है, कौन अंडर टेन्योर होल्डर है, इन सब की बात इस Bihar Land Reforms Act में के सेक्शन दो में किया गया है। परिभाषा का यह सेक्शन है। अब सेक्शन तीन है, अब यहां से चलते हैं, बड़े बहुत इंपॉर्टेंट जो सेक्शन है उसकी जैसे मैंने कहा कि मैं चर्चा करूंगा, तो उसमें यह है कि सेक्शन तीन जो है यह बड़ा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसी के तहत जमींदारी का उन्मूलन हुआ। इसमें यह प्रावधान किया हुआ है कि जमींदारी का, का एबोलिशन, जमींदारी को समाप्त करने की शक्ति बिहार सरकार की है। बिहार सरकार अब जमींदार हो गई है, लेकिन जमींदारी के एबोलिशन के बारे में सेक्शन तीन में यह प्रावधान कर दिया गया कि कि मतलब एक साथ सभी जमींदारी को समाप्त नहीं किया गया इस एक्ट के तहत। इसमें यह दिया, इस एक्ट के सेक्शन तीन में यह प्रावधान किया गया कि जब भी किसी जमींदारी को हमको समाप्त करना है तो अलग अलग हम नोटिफिकेशन निकालेंगे। दरभंगा महाराज की जमींदारी को खत्म करने के लिए एक अलग अधिसूचना निर्गत हुआ, उसका गजट में प्रकाशन हुआ और राज्य गजट में, और उसकी एक कॉपी दरभंगा महाराज को एक्नॉलेजमेंट के साथ रजिस्टर्ड पोस्ट से भेजा गया या मैसेंजर लेके गया, और वहाँ जब रिसीट हो गया तो उनकी जमीन जो, जो यह गजट की अधिसूचना है उनको जब जमींदार को उपलब्ध करा दिया गया, रिसीव करा दिया गया, प्राप्त करा दिया गया, तो उसके बाद से जमींदारी का एबोलिशन हो गया। तो अलग अलग तिथियों को अलग अलग जमींदार, हथुआ महाराज की की जमींदारी अलग तिथि को समाप्त हुई, दरभंगा महाराज की जमींदारी अलग तिथि को समाप्त हुई, बेतिया महाराज की जमींदारी समाप्त नहीं हुई, आज भी वह कोर्ट ऑफ वार्ड्स के अंतर्गत है। रामनगर महाराज की जमींदारी रामनगर मतलब अलग तिथि में, अलग अलग तिथियों को जमींदारी का एबोलिशन किया गया। और इसमें बस इतना ही समझना है सेक्शन तीन में कि गजट में नोटिफिकेशन जो मतलब जमींदारी को समाप्त करने की बात आई तो समाप्त समाप्त करने के लिए गजट में नोटिफिकेशन होगा और उस नोटिफिकेशन की प्रति जिस जमींदारी को समाप्त करने की बात है उस जमींदार को रिसीव कराया जाएगा और जिस डेट को वह रिसीव हो गया उस डेट को उनकी जमींदारी समाप्त हो गई। अब जमींदारी जब खत्म हो गई तो उसके बाद यह आया कि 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 जमींदारी खत्म होने के बाद उसका उसमें अब दो इश्यूज हैं। एक यह है कि कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ वेस्टिंग, जमींदारी के समाप्त, जमींदारी वेस्ट कर गया सरकार में तो उसका क्या प्रतिफल हुआ, तो उसके उसको हम देखेंगे तो कई मतलब जैसे जमींदारी खत्म हो गई तो बिहार सरकार जमींदार हो गए, जमींदार बन गई बिहार सरकार। फिर उसके बाद से यह हुआ कि भाई जितना लगान की वसूली जमींदार के द्वारा किया जाता था अब वह बिहार सरकार के द्वारा किया जाएगा। तीसरा यह हुआ कि भाई जितना सैराती इंटरेस्ट जलकर, फलकर, हाट, मेला, बाजार, नदी, नाला, इससे जो भी जल मतलब क्या कहते हैं सैरात के रूप में जो भी आय प्राप्त होता था एक्स लैंडलॉर्ड को, वह बिहार सरकार को प्राप्त होगा। अगला यह है कि माइंस एंड मिनरल्स धारित करने वाली जो भी जमीन थी वह सब बिहार सरकार के मतलब क्या कहते हैं नियंत्रण में आ गया। इसके अलावा रजिस्ट्रेशन होता था पहले भी, अभी भी होता है जमीन की खरीद बिक्री, तो उससे रजिस्ट्रेशन फी और उसमें एक होता है लैंडलॉर्ड फी, तो उसका जो प्रतिशत पहले जाता था मतलब एक्स लैंडलॉर्ड को वह समाप्त कर दिया गया। अब टोटल का टोटल रजिस्ट्रेशन और लैंडलॉर्ड फी और स्टाम्प शुल्क सभी बिहार सरकार को जाते हैं, उसके लिए एक अलग डिपार्टमेंट, पहले राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ही इसको डील करती थी, अब रजिस्ट्रेशन का एक अलग डिपार्टमेंट बन गया है। तो ये ये सभी कॉन्सिक्वेंसेस हुए थे कि जिसके तहत अब मान लिया जाए लोगों को जो जमींदार का, के द्वारा जो एक लोगों को परेशान करने की बात होती थी वह समाप्त हो गई। अब हर एक मौजा का, हर एक मतलब कि खाते का अलग अलग लगान निर्धारित कर दिया गया और किससे लगान क्या लेना है उसकी व्यवस्था लगान लगान पंजी में ही कर दी गई है, रजिस्टर टू में ही कर दिया गया है, ताकि किसी को कम और किसी को ज्यादा लगान नहीं देना पड़े एक ही प्रकार की जमीन के लिए। एक प्रकार की जितनी जमीन है उसका लगान एक हो, दूसरे प्रकार की जो उदाहरण के लिए देखिएगा कि मान लीजिए कृषि की जमीन है तो उसका एक अलग लगान होगा, गृहस्थल की जमीन है तो उसका एक अलग लगान होगा, फिर चौर दियारा की जमीन होगी तो उसका एक अलग लगान होगा। सबका अलग अलग लगान की बात इसमें कही गई है कि हर ढंग के मतलब क्या कहते हैं हम वसूली करेंगे लोगों से, एक प्रकार की जमीन का एक लगान की वसूली एक रेट में करेंगे। तो these are the consequences of vesting. Vesting जब हो गया तो उसके तहत ये सभी बातें आई। अब यहां पर मैं मतलब एक्स लैंडलॉर्ड को यह, यह दायित्व दिया गया कि आप रिटर्न दाखिल करिए, बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। इसी के आधार पर मैं आगे चल के हम लोगों ने मतलब क्या कहते हैं बिहार सरकार ने एक राजस्व की जो व्यवस्था बनी उसमें उस, उसका स्तंभ कहिए कि वह रिटर्न था। रिटर्न बड़ा इंपॉर्टेंट है इसलिए कि एक्स लैंडलॉर्ड ने किस, किससे कितना लगान वसूली करते थे, किस जमीन से कितने लगान की वसूली उनके द्वारा की जाती थी, किस सैरात से उनको आमदनी प्राप्त होता था, जितने जलकर फलकर हुआ करते थे उसकी वे बंदोबस्ती करते थे तो उससे उनको कितना, कितनी आय प्राप्त होती थी, फिर किस, किस आदमी के साथ उन्होंने गैर मजरुआ मालिक जमीन की कितनी जमीन की बंदोबस्ती की उसका उल्लेख है। उसके अलावा मतलब जितने प्रकार का एक्टिविटीज उनके द्वारा किया गया उस सभी का उल्लेख इस मतलब क्या कहते हैं रिटर्न में करना था। और रिटर्न जो किया, रिटर्न में क्या-क्या चीज डालना है उसको थोड़ा सा और हम क्लियर कर देना चाहेंगे कि बड़ा इंपॉर्टेंट यह सेक्शन है। और इसी के आधार पर जैसा मैंने कहा कि अभी हम लोगों की व्यवस्था राजस्व व्यवस्था का एक आधार स्तंभ है। आप भी जब काम करने लगेंगे तो बहुत सारी ऐसी बातें आएगी जहां आपको लगेगा कि रिटर्न को देख लेना आवश्यक है, और रिटर्न को आप देखेंगे तो वह लगेगा कि यह कंक्लूसिव एविडेंस के रूप में है। उसको सरकार ने जो जहां जहां डिस्प्यूट किया है उसकी चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन वह एक बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है हम लोगों के कामकाज का, उसकी कानूनी मान्यता है मतलब, अ, रिटर्न की। तो रिटर्न में यह हुआ कि टेन्योर होल्डर कितना लगान कोई रैयत मतलब क्या कहते हैं उस समय के जमींदार को देता था उसका उल्लेख रिटर्न में किया गया है। कितना शेष राशि का भुगतान करता था उसका मतलब उसमें उल्लेख किया गया है। सादा हुक्मनामा के द्वारा कितने लोगों को जमीन की बंदोबस्ती की गई उसका उल्लेख इसमें किया गया है। केवल गैर मजरुआ मालिक जमीन, गैर मजरुआ आम जमीन और गैर मजरू मतलब खास महाल की जमीन को बंदोबस्त करने की शक्ति उनको नहीं थी। और मध्यवर्तियों के द्वारा कितनी जमीन अपने खास के दखल में रखी गई उसका उल्लेख उसमें किया गया है। मध्यवर्ती द्वारा व्यवहृत कचहरी, कार्यालय इत्यादि उसका भी उल्लेख उनके द्वारा किया गया है। मध्यवर्ती की जमींदारी की विस्तृत जलकर, फलकर, हाट बाजार, मेला इत्यादि के संबंध में उसका उल्लेख किया गया है। जंगल का विवरण उसमें दिया गया है। और उसके बाद से सरकार को उनके द्वारा कितनी राशि दी जाती थी उसका उल्लेख किया गया है। फिर मध्यवर्ती को आय कितनी होती थी डिफरेंट स्रोतों से उसका उल्लेख किया गया है। मध्यवर्ती को चौकीदारी, चौकीदारों को मतलब क्या कहते हैं शासन व्यवस्था बनाए रखने के लिए किसको कितनी राशि का वे भुगतान करते थे उसका भी उल्लेख इसमें किया गया है। तो यह हो गया this is consequences of vesting और उसके बाद से यह रिटर्न दाखिल करने की बात। अब यहां सेक्शन 4 की हम चर्चा कर रहे हैं, इसमें दो।